नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Samsung Galaxy M32 5G vs Xiaomi 11i HyperCharge का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो M32 5G में 6.46 इंच जबकि 11i HyperCharge में 6.44 इंच की लेंथ मिलती है, जो कि M32 5G से कम है। विड्थ की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही 3 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो M32 5G में 0.36 इंच जबकि 11i HyperCharge में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो M32 5G में 205 ग्राम्स जबकि 11i HyperCharge में 204 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं।
Any ideas?
Display type की बात करें तो M32 5G में TFT जबकि 11i HyperCharge में AMOLED की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो M32 5G में 6.5 इंचेस जबकि 11i HyperCharge में 6.67 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन M32 5G में 720 by 1600 और 11i HyperCharge में 1080 by 2400 मिलता है। Screen to body ratio M32 5G में 81.63% जबकि 11i HyperCharge में 86.27% मिलता है। बात करें PPI density की तो M32 5G में 270 पिक्सेल प्रति इंच जबकि 11i HyperCharge में 395 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि मोबाइल फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो M32 5G में 4 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। और 11i HyperCharge की बात करें तो इसमें 3 कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो M32 5G में 8 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और 11i HyperCharge की बात करें तो उसमें 9 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं।
GPU की बात करें तो M32 5G में Mali G57 MC3 जबकि 11i HyperCharge में Mali G68 MC4 मिलता है।
Any ideas?
चिपसेट की बात करें तो M32 5G में MediaTek Dimensity 720 MT 6853V और 11i HyperCharge में MediaTek Dimensity 920 MT 6877T मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही 6 GB 8 GB की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही 128 GB 128 GB की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी दोनों फ़ोन में अप टू 1 टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V11 देखने को मिलती है। बैटरी M32 5G में 5000 mAh जबकि 11i HyperCharge में 4500 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो M32 5G में दो कलर्स जबकि 11i HyperCharge में 4 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो M32 5G में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 20,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 21,990 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें 11i HyperCharge की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं जो कि 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 26,999 रुपीस, 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 28,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy M32 5G में 4 फ़ायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Xiaomi 11i HyperCharge की तो उसमें 4 फ़ायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है।
Any ideas?
फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में 11i HyperCharge आगे है। फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है। परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Moto G71 5G है, दूसरा Xiaomi Redmi Note 11T 5G है, तीसरा Vivo V23 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 Pro है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।